लगभग 48 घंटे बाद दिल्ली के तमाम रैन बसेरों के अंदर एक बार फिर से रहने वाले हज़ारों के संख्या में जो बेघर हैं उनको एक बार फिर से खाना जो है वो मिलना शुरू हो गया है। हम इस वक्त मौजूद हैं कश्मीरी गेट रैन बसेरे में। यहाँ पर तकरीबन बात की जाए तो दो से ढाई हज़ार के आसपास बेघर लोग रहते हैं जो दिन भर आसपास के कई इलाकों के अंदर जो है वो काम करते हैं। दरअसल 16 तारीख को इन तमाम शेल्टर्स में रहने वाले लोगों के जो खाने की व्यवस्था थी उसको बंद कर दिया गया था। दरअसल इन तमाम सेंटर्स में जो भोजन सप्लाई करती है उसमें साठ प्रतिशत हिस्सा दिल्ली सरकार का है, तो चालीस प्रतिशत हिस्सा जो है वो अक्षय पात्रा नाम की संस्था का है, जिसने आ, आ, ये कहा डूसुप को कि उसके पास वित्तीय सहायता नहीं है, जिसके चलते वो भोजन जो है वो नहीं कर सकती। जिसके बाद ये पूरा मामला आ, सोशल मीडिया पर वायरल हुआ, आ, मीडिया में आया। उसके बाद आ, सरकार ने पूरी तरह से इनिशिएटिव लिया इस पूरे मामले को संजीदा से लेते हुए, और यहाँ पर एक बार फिर से भोजन की व्यवस्था जो है वो शुरू की गई है। तमाम लोग हैं जो यहाँ पर रहते हैं। ये बताइए कि कितनी परेशानी हुई आपको जब भोजन नहीं मिला, कब बंद हुआ था आपका?
सर सोलह तारीख को हम लोगों को नहीं मिला, सत्रह तारीख को नहीं मिला। और दिक्कत ये हुई कि सबसे ज़्यादा जो लोग एजेड हैं, more than fifty years old, उनको अगर यहाँ पर जो संस्थाएँ हैं या कुछ पर्सनल लोग बांटने के लिए आते हैं तो इतनी ज़्यादा भीड़ हो जाती है कि उनके लिए लाइन में लग करके खड़े होकर के धूप में भोजन प्राप्त करना एक बहुत बड़ी समस्या है। तो जो थोड़ा बहुत मिला उससे हम लोगों ने अपना गुजारा किया।
अब मिल रहा है भोजन?
हाँ जी, अब हम लोगों को जो है आज सवेरे से नाश्ता और भोजन दोनों चालू हो गया है और हम लोग सम्मानजनक ढंग से जिस तरीके से भोजन प्राप्त कर रहे थे अब पुनः हमें प्राप्त होने लगा है।
आपको मिल रहा है भोजन प्रॉपर?
जी जी बिल्कुल प्रॉपर भोजन मिल रहा है, सम्मानजनक रूप से मिल रहा है। बीच में बंद हुआ था, बहुत सारी परेशानी हुई, मजदूर वर्ग हैं, अभी रोज़गार भी नहीं है और सडनली बिना सूचना के भोजन बंद हुआ, इससे परेशानी हुई सर।
परेशानी कैसे जुगाड़ किया भोजन को?
जी सर। कुछ सामाजिक लोग जो है ना भोजन वितरण करने आते हैं, लेकिन सबको भोजन वितरण नहीं हो पाता है। जो उसमें जिसको दस पंद्रह लोगों को मिलता है, पाँच लोगों को नहीं मिलता है, लेकिन सम्मानजनक रूप से सबका भोजन नहीं वितरण हो पाता था। लेकिन पर्सनली जो हमारी संस्था की जो भी सरकार की जो भी भोजन की व्यवस्था हमारे यहाँ आती है, सम्मानजनक रूप से हम लोग भी खाते हैं और बाहर वाले लोग भी जो आते हैं उनको भी मिलता है।
चलिए, अब मिल रहा है भोजन आप सबको। चलिए, लोग काफ़ी खुश हैं कि लगभग 48 घंटे बाद इनको फिर से सम्मानजनक भोजन जो है वो मिलने लगा है। हमारे साथ सीएसडी जो ये एनजीओ है, इस पूरे नाइट शेल्टर्स को जो है वो चलाती है, रैन बसेरों को चलाती है, उनकी देखरेख भी करती है। सुनील अडिल्ले भी है हमारे साथ। सुनील, क्या पूरा मामला था? लगभग दिल्ली में कितने रैन बसेरे हैं, कितनी पॉपुलेशन रहती है?
देखिए, दिल्ली के अंदर आ, सरकारी आंकड़े की बात करें तो सोलह हज़ार सात सौ साठ लोग डुसुप कहती है, उसमें 195 शेल्टर होम है।
कोविड के बाद से इसमें जो ऑक्यूपेंसी सोशल डिस्टेंसिंग के हिसाब से करीब हाफ हो गया, छः से सात हज़ार लोग आते हैं। तो सरकार ने छः से सात हज़ार लोगों के लिए खाने का इंतज़ाम कोविड के बाद से आ, संस्था जो थी अक्षय पात्रा के थ्रू तीन टाइम का भोजन इनको देना शुरू किया, जिसमें एक ब्रेकफास्ट, दोपहर का लंच और रात का डिनर है। आ, स, आ, अक्षय पात्रा के पास भी अभी हमारे को पता लगा कि पंद्रह तारीख को उन्होंने एक लेटर लिखा है कि शेल्टर में जो है खाना वो नहीं दे पाएंगे। तो फ्राइडे की आ, फ्राइडे के दिन इनको खाना बंद हो गया सोलह तारीख से। फ्राइडे को ही हमारा नाइट विजिल होता है, तो हम रात को नाइट विजिल पे जब आए तो यहाँ पे करीब ढाई सौ तीन सौ लोग रात को एक बजे कंप्लेंट कर रहे थे कि हमें खाना नहीं मिला है। तो इन्होंने एक लेटर भी तो सरकार को लिखा, जिसका संज्ञान लेकर सरकार ने ये आगे की कार्रवाई की और खाना दोबारा से चालू कर दिया इनका।
चालू कर दिया।
जी,
तो अभी फ़िलहाल इनको खाना पूरे तरीके से मिल पा रहा है?
आज से खाना पूरे तरीके से मिल रहा है।
अच्छा, फिलहाल कितने अभी लोग, कितने, आपको कैसे पता चला था, इन लोगों ने आपको कॉल किया, क्या कुछ था?
जी जी। देखिए, कुछ कॉल भी किया, हमारा एक फ्राइडे को नाइट विजिल भी होता है, तो हम हर शेल्टर में जाकर जो इश्यूज़ होते हैं उसको रेज़ करते हैं, सरकार के सामने रखते हैं। तो रात को एक बजे करीब ये सभी इंतज़ार कर रहे थे कि आज संस्था से कुछ लोग आएंगे जो मॉनिटरिंग करते हैं, तो हम अपनी जो शिकायत है उनको देंगे। तो इन्होंने मुख्यमंत्री के नाम एक पत्र भी लिखा था, जो कि हमने कल वो भेज भी दिया है।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया। और ये हमारे साथ सुनील हैं जिन्होंने बताया कि किस तरीके से दिल्ली में लगभग सोलह हज़ार से भी ज़्यादा बेघर लोग जो हैं वो इस तरीके से रैन बसेरों में रहते हैं। उनके लिए खाने ना होने की व्यवस्था देख करके उनके लिए भी कितनी परेशानी है, लेकिन फ़िलहाल अब सरकार की तरफ से इन तमाम लोगों के लिए व्यवस्थाएं जो है वो की गई हैं। लोग काफ़ी खुश हैं कि उनको उनका सम्मानजनक भोजन एक बार फिर दिल्ली सरकार के सहयोग से मिलने लगा है। कैमरा पर्सन शगुन भारद्वाज के साथ सुशांत मेहरा, दिल्ली, आज तक।